हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका right informer चैनल में। और आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपना फ़ोन खरीदने से पहले आपको कौन-कौन सी बातों को ध्यान रखना है। तो इसमें हमने सात ऐसे पॉइंट को, इम्पोर्टेंट पॉइंट को ऐड किया है जो आपको ध्यान में बिल्कुल रखना चाहिए कोई भी फ़ोन खरीदने से पहले। दोस्तों एक्चुअली है ये कि हर दिन एक नया फ़ोन आ रहा है market में और आपका जो ये फ़ोन है ये सिर्फ अब फ़ोन फ़ोन नहीं रह गया है, इसमें सिर्फ आप कॉल और एसएमएस ही नहीं करते हैं और बहुत सारी फीचर इसके अंदर आप कर रहे हैं। तो इस तरह से अब आपको बहुत ही कंफ्यूजन हो जाता है कि इतने सारे market में नए नए हर दिन फ़ोन आ रहे हैं कि आपके लिए इसमें से कौन सा फ़ोन सबसे बेहतर होगा। तो यहाँ पे आप कंफ्यूज हो जाते हैं। यहाँ तक कि बहुत सारे लोग इस processor और RAM के बारे में समझ नहीं पाते हैं, डिफरेंस नहीं समझ पाते हैं कि क्या डिफरेंस है RAM और processor में। और इसके साथ ही साथ मैं आपको ये भी एक टिप्स देने वाला हूं कि आपके लिए कौन सा बेहतर फोन होगा, आपको किस तरह से अपने लिए एक अच्छा फोन सेलेक्ट करना चाहिए। तो ये सारी जानकारी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही वैल्यूएबल जानकारी इस video में मैं आपको देने वाला हूं, इसलिए आप complete video को जरूर देखना, क्योंकि हर किसी के पास फोन है लेकिन उस फोन के बारे में उसको नॉलेज नहीं है। जो भी उसके अंदर processor है, memory है, camera है, वो सारी चीज़ों को वो नहीं जानते हैं या खरीदने में वो चूक कर जाते हैं और एक अच्छा फ़ोन अपने लिए नहीं खरीद पाते हैं। इसलिए इस video को मैंने बनाया है कि आपको एक अच्छा नॉलेज हो, जो mobile phone आप यूज कर रहे हैं उसके बारे में आपको एक अच्छा नॉलेज होना चाहिए, तभी आप अपने लिए एक अच्छा फ़ोन खरीद सकते हैं। तो चलिए आपको क्या-क्या ध्यान देना चाहिए खरीदने से पहले, हम एक-एक करके इस video में आपके सामने बताने वाले हैं। तो इस video को पूरा ध्यान से देखिए और देख करके फिर आप कमेंट जरूर कीजिएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। और ये हमारे सामने आया processor. तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि processor क्या होता है। processor को समझने के लिए processor यही चीज है जैसे कि आपका माइंड है, आपका माइंड आपके पूरे बॉडी को कंट्रोल करता है, उसी तरह से ये जो processor होता है mobile के पूरे पार्ट्स को, पूरे फंक्शन को, पूरे कमांड को कंट्रोल करता है। लेकिन ये एक छोटा सा चिप्स होता है और वो सारे फंक्शन को कंट्रोल करता है। जैसे कि आपने जो भी टच करते हैं, camera खोलते हैं या कुछ भी करते हैं, तो आप अपने हाथ से इनपुट दे रहे हैं और वो इनपुट सीधा processor के पास जाता है और processor उसी के बेस पे काम करता है जो उसको इनपुट मिलता है। तो इसी तरह से ये processor होता है। अब मैं आपको जल्दी से ये बता दूं कि processor के चार टाइप हैं। अभी मेनली जो है वो चार टाइप हैं। डुअल processor होता है आपका। डुअल processor का मतलब होता है उसमें दो कोर होगा आपका, इसलिए उसको डुअल processor बोलते हैं। फिर उसके अंदर आपका क्वाड ऑक्टा processor अभी आ रहा है तो उसमें ऑक्टा में आठ हो जाएगा और डेका में दस हो जाएगा। तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि इसको ऐसे समझिए जैसे कि आपके हाथ हैं तो आपके पास डुअल processor है, मतलब आप दोनों हाथ से अपने काम कर सकते हैं। अगर ये एट कोर हो जाएगा, आठ कोर का हो जाएगा, ऑक्टा हो जाएगा, तो आपके पास समझिए ऐसे कि आठ हाथ हो गए, तो अब आपकी काम करने की सलाहियत ज़्यादा हो जाएगी और आप बड़े ही तेजी से अब आठों हाथ से अपना काम करेंगे। उसी तरह से ये processor है, जब ऑक्टा हो जाता है तो ऑक्टा processor में इसकी कैपेसिटी बढ़ जाती है। अब यहाँ पे स्पीड की बात करते हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ पे गीगा हर्ज में हो, जो भी processor होता है वो गीगा हर्ज होता है। अब जैसे जैसे गीगा बढ़ते जाता है तो processor की कैपेसिटी, उसकी स्पीड बढ़ते जाती है। लेकिन सिर्फ processor की स्पीड बढ़ाने से दोस्तों नहीं होता है, इसके लिए एक अच्छा फोन को परफॉर्मेंस देने के लिए processor के साथ साथ यहाँ पे आपका RAM का होना भी जरूरी है, जो मैं आगे आपको आने वाला पॉइंट में कवर करने वाला हूं। तो यही है processor. अगर आपका processor सही नहीं है तो आपका फोन हैंग करेगा, हीट करेगा और बहुत सारा मल्टीटास्किंग आप काम नहीं कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आपका processor है जो आपके फोन के लिए होता है। चलिए अब हम आगे आपको बताते हैं। इसके बाद से जो पॉइंट है वो है दूसरा battery. battery में क्या है दोस्तों कि देखिए सबसे पहले अगर आपकी battery ज़्यादा लंबा बहुत battery बैकअप देने वाला फ़ोन खोज रहे हैं तो जितना बड़ा battery होगा उसकी फ़ोन की साइज उतनी ही बढ़ जाएगी। तो अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमको फ़ोन छोटी चाहिए तो आपकी फिर battery भी छोटी होगी। लेकिन मैं आपको ये बता दूं कि तीन हज़ार चार सौ एम एच की battery अगर के फ़ोन में है तो वो एक दिन पूरा कंप्लीट लास्ट कर जाता है चार्जिंग को। तो इतने एम एच तक की battery को आप बिल्कुल यूज कर सकते हैं जो एक दिन तक पूरा चलेगा। और मैं आपको ये भी बता दूं कि लो कोर की जो भी processor होंगे तो इसमें भी आपकी battery कम खाएगा और उससे क्या होगा कि आपकी battery की बचत होगी और लंबे देर तक battery चलेगी। तो ये processor पे भी डिपेंड करता है और रिजोल्यूशन पे भी डिपेंड करता है कि आपका स्क्रीन का रिजोल्यूशन कैसा है, मेगापिक्सल कैसा है, तो वहां पे भी आपकी battery की खपत होती है। और एक चीज यहाँ पे और इम्पोर्टेंट मैं बता दूं कि battery होती क्या है एक्चुअली दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पे, जैसे कि आपको दिख रहा है यहाँ पे चार्ज में लगा हुआ है, तो जैसे ही आप चार्ज में लगाते हैं तो यहाँ पे इसके अंदर केमिकल एनर्जी होती है जो केमिकल एनर्जी केमिकल रिएक्शन होने लगता है और केमिकल रिएक्शन करके इलेक्ट्रोड से सारे इलेक्ट्रॉन्स जाकर के और वहां कैथोड पे चले जाते हैं और आपकी battery चार्ज हो जाती है। तो यही होती है battery. तो अब आपको ये battery को भी ध्यान में रखना है। अब चलिए हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो मैं बताता हूँ, ये है आपको display. तो display को देखने के लिए दोस्तों आपको ये बात बहुत ही ध्यान से समझना होगा कि कोई भी फोन है अगर 5.5 इंच से 6 इंच तक का अगर उसका display है तो वो फुल एचडी हो जाता है। तो अगर आप नॉर्मल फोन खरीदने, मतलब नॉर्मल यूज है आपका, फोन करते हैं, एसएमएस करते हैं, थोड़ा बहुत गेम खेल लेते हैं और थोड़ा नेट चलाते हैं, तो आप आपको इतना इंच तक का 5.5 से 6 इंच तक का अगर display मिल रहा है तो आपका बहुत ही अच्छे से काम हो जाएगा, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन इसकी जो ब्राइटनेस होती है और display की शार्पनेस होती है, ये सारी चीजें डिपेंड करती है पिक्सल के ऊपर। एक इंच में कितना पिक्सल है, तो हाई पिक्सल होगा तो उसके अंदर जो भी इमेज आएगा वो बेटर होगा, अच्छा होगा। तो इसके लिए जो टेक्नोलॉजी अभी यूज हो रही है वो टीएफटी और एलसीडी, ये दोनों टेक्नोलॉजी हो रही है, जिससे कि आपकी इमेज की क्वालिटी बढ़िया आती है और सामने जो जैसे display दिख रहा है वहां पे कोई भी फोटो होगा, कोई भी इमेज होगा तो अच्छा दिखेगा, इसका रिजोल्यूशन अच्छा होगा कंपेयर टू एलसीडी। पहले जो भी आते थे वो एलसीडी में उतने अच्छे आपको इमेज और display पे कोई भी चीज नहीं देखता है। तो ये है display, जिसको आपको ये भी ध्यान में रखना है खरीदने से पहले कि display कितना होना चाहिए। इसके बाद जो हमारे पास वो चौथा पॉइंट है, इसको देखिए, ये है RAM और स्टोरेज। अब यहीं पे आपको समझना है, जैसे कि मैंने बताया कि लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि processor क्या है और RAM क्या है। तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि mobile में दो memory होती है। जो एक memory होती है वो रीड ओनली memory होती है जिसको रोम बोलते हैं, और एक memory जो होती है वो RAM होती है, रैंडम एक्सेस memory होती है। तो mobile के अंदर दो तरह का ये memory हो गया। अब जो रोम memory है उसका क्या काम है, उसका ये काम है कि जो कुछ भी आप स्टोर करते हो, इमेज, वीडियो या जो भी फोटोज, ये सारी चीजें या कोई फाइल्स, ये सारी की सारी चीजें स्टोर होती है रोम में, रोम के इंटरनल memory में स्टोर होती है। लेकिन RAM जो है ये रैंडम एक्सेस memory है, ये ये क्या स्टोर करता है, जैसे ही आप कोई यूट्यूब खोलते हो, ऐप खोलते हो, ये सारी चीजें, इंटरनेट चलाते हो, इंटरनेट खोलते हो, तो ये सारी चीजें जब आप खोलते हैं तो ये RAM में चली जाती है। और RAM अगर आपका अच्छा नहीं है, आपका चाहे ही processor का वैल्यू कितना भी फोर गीगा हर्ट्ज का हो, एट गीगा हर्ट्ज का हो या कितना का भी हो, लेकिन अगर RAM का आपका RAM कम है तो उस केस में क्या होगा कि आप कोई भी ऐप खोलोगे तो वो स्लो चलेगा, वो खोलने में बफरिंग होने लगता है। तो यहीं पे लोग मात खा जाते हैं कि हाई processor तो खरीद लेते हैं लेकिन RAM नहीं देखा कि RAM कितना मजबूत है, तो यहाँ पे क्या होता है आपका जो भी mobile होगा वो स्लो प्रोसेस करने लगेगा। तो अब आपको क्या करना है, आपको ध्यान देना है कि RAM और processor ये दोनों का कॉम्बिनेशन अच्छा होना चाहिए, तभी आपका फोन बढ़िया से वर्क करेगा और बढ़िया परफॉर्मेंस देगा और बहुत तेजी से फास्ट चलेगा। लेकिन एक चीज और मैं बता दूं आपको, एक नॉर्मल फोन के लिए अगर आपके अंदर थ्री जीबी का RAM है और सिक्सटी फोर जीबी का इंटरनल memory जिसको मैंने रोम बोला वो है, तो इतने में आपका एक नॉर्मल काम हो जाता है। तो ये है डिफरेंस। चलिए आगे की पांचवा पॉइंट हम देखते हैं और ये कौन सा पॉइंट है, ये देखिए यूजर इंटरफेस, यानी कि आप जब कभी भी फोन खरीदते हैं तो उसके अंदर क्या-क्या इनबिल्ट फंक्शन मिल रहे हैं आपको, यानी कि उसके अंदर सेटिंग कौन सा है, उसके अंदर इनबिल्ट ऐप कौन सा है, उसका display कैसे है, उसका आप जो भी सेटिंग है, टच है, वो सारी चीज़ें कैसी हैं। तो ये सारी चीज़ों को हम देखते हैं, उसके अंदर क्या-क्या फंक्शन है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको देखना चाहिए, क्योंकि मॉडर्न हर दिन एक नया टेक्नोलॉजी, एक नई फ़ोन आ रही है, तो उसके अंदर वो सारी फीचर्स भी होनी चाहिए, नई नई चीज़ें होनी चाहिए और आप बड़े इजी वे में उसको हैंडल कर सकें। तो ये सारी चीज़ें भी आपको देखना होगा जो कि यूज़र इंटरफेस के अंदर आता है। अब चलिए मैं आपको ये बताता हूँ छठा पॉइंट जो आपको बहुत ही इसको भी ध्यान देना है, ये है camera. अब camera में लोग ये मेगापिक्सल के ऊपर चले जाते हैं कि इतना मेगापिक्सल का है, नहीं, मेगापिक्सल तो है लेकिन उसके साथ साथ उसमें जो टेक्नोलॉजी यूज हुई है वो कौन सा टेक्नोलॉजी यूज हुई है, तो आपको इसको भी ध्यान देना है। देखिए आजकल जो मोस्ट फोन आ रहे हैं उनके अंदर 12 से 16 मेगापिक्सल का आपको जरूर मिल जाता है फोन, एक अच्छा फोन, और उससे आपका काम चल जाएगा। लेकिन इसके अंदर आपको ये भी देखना चाहिए कि ऑटो फोकस और इसका अपर्चर जो है, एक वाइडर, एक चौड़ा अपर्चर का मतलब होता है कि आपका ब्राइटर पिक्चर होगा, आपका जो पिक्चर खींचेगा वो बहुत ही ब्राइट खींचेगा, साफ खींचेगा, क्लियर होगा। तो इस तरह से आपको मेगापिक्सल के साथ साथ आपको इसके अपर्चर को भी देखना है कि अपर्चर उसका कितना है, और आपको रिजोल्यूशन का भी देखना है कि उसके अंदर जो यूज हो रहा है रिजोल्यूशन, वो रिजोल्यूशन कितना मेगापिक्सल में आ रहा है। अब चलिए इसके बाद हम देखते हैं कि आपको क्या ध्यान देना है। तो सातवें पॉइंट में दोस्तों आपको ये चीज भी ध्यान देना है कि आप जब बॉक्स को खोलोगे, mobile परचेज करोगे, तो उसके अंदर से आपको क्या-क्या और सारी चीजें इसकी एसेसरीज मिलने वाली है।
जैसे कि आपको यहाँ पे एसेसरीज में हो जाता है हेडफोन हो गया, डेटा केबल्स हो गया, या कुछ कंपनी गिफ्ट दे रही हैं, क्योंकि बहुत सारे मैन्युफैक्चरर क्या कर रहे हैं कि आपको ये सारी चीज़ें नहीं देते हैं। तो आपको ये चीज़ का भी ध्यान रखना है कि आप जब डब्बा खोलोगे तो उसके अंदर से आपको क्या मिलने वाला है। तो दोस्तों इसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि मैंने जो आपसे कमिट किया था कि मैं आपको एक टिप्स दूंगा, तो टिप्स ये है कि कोई भी फोन खरीदने से पहले आपको अपना सबसे पहले अपना रिक्वायरमेंट देखिए कि आपको क्या करना है, मतलब उस फोन से आपको क्या करना है, यूज करना है, किस लिए यूज करना है, आपकी आवश्यकता क्या है, आप क्या करना चाह रहे हो। फिर उसी तरह से आपको उस फोन को खरीदना चाहिए कि आपको RAM ज़्यादा चाहिए, memory ज़्यादा चाहिए, battery बैकअप ज़्यादा चाहिए, display ज़्यादा चाहिए। यही है वो टिप्स जिससे कि आप एक अपने लिए बेहतर फोन खरीद पाएंगे। तो इसी तरह से आपको अपना फोन खरीदना है और ये सारी पॉइंट को मैंने जो बताया है इसको बिल्कुल ध्यान में देख करके और इसको समझ करके ही आप एक अपने लिए अच्छा से अच्छा फोन खरीद सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि हमने इसमें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे दस हजार के नीचे की पांच फोन का लिस्ट बताया है। जो पांचों फोन दस हजार के नीचे के हैं और एक अच्छे फोन है। अगर आप खरीदना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है वहां से जा करके इसे बाई कर सकते हैं। ये अवेलेबल है अमेज़न पे और बड़े ही आसानी से आप फोन भी हमने इनको रिव्यू करके फिर आपको बताया है। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि यह वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल होगा। आपको यहाँ पे काफी अच्छी नॉलेज मिली है और जानकारी मिली है, इसलिए इस वीडियो के लिए एक लाइक कर दीजिए और इसी तरह की जानकारी के लिए हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो बनाते हैं जिससे कि आपको बहुत ही काम आए। तो दोस्तों अभी तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में। तब तक के लिए गुड नाइट, शब्बा खैर।